उत्तर प्रदेश में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगवाया गया है। मुस्लिम लड़कों के द्वारा हिंदू छात्रों से जबरदस्ती यूनिवर्सिटी में तमंचे के दम पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगवाए गए हैं और उसके बाद उनके हाथों में बंधा कलावा भी उतारने को मजबूर कर दिया गया है। मामला उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में स्थित एएमयू का है, जहां हिंदू छात्र से तमंचे के दम पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगवाए गए हैं। नारे ना लगाने पर और हाथ में बंधा कलावा ना उतारने पर छात्र के साथ मारपीट भी की गई है। इतना ही नहीं बल्कि पीड़ित हिंदू छात्र की बहन को भी हिजाब पहनाने की धमकी दे दी गई है। बेहद ही संगीन मामला है। इस यूनिवर्सिटी में मुस्लिम छात्र हिंदू लड़कों के साथ अत्याचार कर रहे हैं और उन्हें जबरदस्ती मजबूर कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएं और अगर वो ऐसा नहीं कर रहे हैं तो उनके साथ मारपीट भी की जा रही है। अब पुलिस के संज्ञान में मामला आया है तो इस पर एक्शन लिया गया है। तो बताते हैं आपको कि पूरी खबर क्या है, मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे।
एक्यूरेट आई चेकअप करवाना हो, लेटेस्ट और ए वन क्वालिटी का ब्रांडेड चश्मा, सनग्लासेस या कॉन्टेक्ट लेंसेज खरीदना हो, अब सब हो गया है आम जगहों से सस्ता और आसान न्यू विजन के साथ। पहले स्टोर का पता है निधि बिजनेस सेंटर, बिरयानी महल के बगल में, कंकड़बाग कॉलोनी मोड़ के पास, और दूसरे स्टोर का पता है Ram Babu market, shop number 104, Bhagwat Nagar road, Kankarbagh. Collection पर 20% की छूट और कलेक्शन से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। Neo Vision, your partner in eye health.
कभी हिजाब पहनने के लिए मजबूर किया जाता है तो कभी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगवाने के लिए मजबूर किया जाता है। देश में जिस तरीके से ऐसे मामले बढ़ रहे हैं, इस पर अब प्रशासन को सख्त होने की जरूरत है। इस बार मामला उत्तर प्रदेश से सामने आया है, जहां पर यूनिवर्सिटी में मुस्लिम लड़के ने तमंचे के दम पर जिहादी एजेंडा फैलाने की कोशिश की है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले में स्थित एएमयू यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक बार फिर ऐसा मामला हुआ है, जिसके बाद ये यूनिवर्सिटी फिर से सुर्खियों में आ चुकी है। हमेशा विवादों से घिरी ये यूनिवर्सिटी एक बार फिर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे की वजह से विवादों के बीच घिर चुकी है। जिन्ना की तस्वीर से जुड़े विवाद के बाद अब एएमयू के छात्र का मानसिक उत्पीड़न हुआ है, जिसमें कि मामला इतना ज्यादा बढ़ गया कि अब हिंदू लड़के की बहन तक ये बात पहुंच चुका है। जी हाँ, एएमयू में पढ़ने वाले एमटेक के हिंदू छात्र का कुछ मुस्लिम लड़के मिलकर मानसिक उत्पीड़न कर रहे थे। रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम छात्रों ने तमंचे के दम पर इस हिंदू छात्र से बार-बार पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगवाए हैं और जब वो नारे लगाने से मना कर रहा था तो उसके साथ मारपीट की गई। इतना ही नहीं बल्कि इस छात्र के हिंदू प्रतीक यानी कि उसने जो हाथ में कलावा पहना था उसे भी उतरवाया गया है और उसे जब उस छात्र ने उतारने से मना किया तो उसको गाली गलौज सुननी पड़ी और मारपीट भी उसके साथ की गई है। इस छात्र की बहन तक इस ये बात को पहुंचा दिया गया, यानी कि उसकी बहन को भी हिजाब पहनने की धमकी दे दी गई है। आरोप है कि पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगवाने के साथ ही आरोपियों ने उसके, उसका जो हाथ में कलावा उसने पहना था उसे भी उतरवा लिया है। पीड़ित छात्र ने बताया है कि मुस्लिम लड़कों ने उसकी बहन को लेकर भी धमकी दी है। उसकी बहन को भी हिजाब पहनाने की धमकी देकर लड़के उसको डराने की कोशिश कर रहे हैं। और ये धमकी आज ही नहीं बल्कि करीब एक साल पहले भी इन आरोपी छात्रों ने हिंदू छात्र को सोशल मीडिया पर हिजाब पहनने को लेकर ऐसा धमकी दे चुके हैं। ऐसा मामला पहले भी सामने आ चुका है, जिसको लेकर लगातार इस मुद्दे पर दोनों के बीच काफी दिनों तक विवाद भी चला। और अब साकेत कुमार, जो कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एमटेक के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, इन्होंने एमयू के सुलेमान हॉल में इनके साथ रहबर नाम के एक मुस्लिम छात्र ने जबरन नशे की हालत में तमंचे के बल पर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा इनसे लगवाया है, इसका आरोप लगाया है। इनके साथ मारपीट की गई है। छात्र का आरोप है कि आरोपी ने इनकी बहन को भी हिजाब पहनने की धमकी दी है और अब जब इन्होंने इन सारी बातों का विरोध किया तो इनके ऊपर चाकू से जानलेवा हमला करने की कोशिश भी की गई, जिसके बाद हिंदू छात्र के सर और बाजू में गंभीर चोट आई है, जिसका इलाज फिलहाल मेडिकल कॉलेज में कराया जा रहा है और अब वो खतरे से बाहर है। बाकी अब छात्र हिंदू संगठन के साथ मिलकर थाने जाकर उस पूरे मामले की शिकायत दर्ज करवा चुके हैं और मुस्लिम छात्र के सभी रवैये के बारे में भी पुलिस को जानकारी दे दी गई है। पुलिस ने भी आश्वासन दिया है कि जल्द ही इस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो वहीं अब हिंदू संगठन से जुड़े जो भी छात्र नेता हैं अमित गोस्वामी, उन्होंने उनके मुताबिक ये बयान दिया गया है कि शिकायत दर्ज करवा दी गई है पुलिस के पास, जिसमें कहा गया है कि तमंचे के बल पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए हैं और उस पर पुलिस ने कहा है कि जांच की जाएगी इस पूरे मामले की और जल्द से जल्द जो भी छात्र इसमें शामिल होगा, जिसने भी ऐसा करवाया है, उस पर कड़े एक्शन लिए जाएंगे। ऐसे में जो भी नई जानकारी इस मामले में सामने आती है हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल इस मामले की जांच की जा रही है, जो भी अपडेट आती है आप तक हम लाएंगे। तब तक आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।